Welcome to my channel friends, thanks for joining. Friends, आज की वीडियो में आप इंडियन फिल्म सड़क इसकी कहानी के बारे में जान पाएंगे। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करना चाहूंगी, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसके लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, साथ बेल और ऑल के बटन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा, क्योंकि इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेंगी और आप हमारी वीडियो जो है वो सबसे पहले देख पाएंगे। इंडियन फिल्म सड़क कहानी का आगाज रवि कहानी का हीरो एक टैक्सी चलाता है जो कि एक ईमानदार ड्राइवर होता है और इसके साथ काम करने वाले जो ड्राइवर्स होते हैं उसको दिन रात काम करने से मना करते हैं कि इस तरह वो अपनी सेहत को खराब कर लेगा, जिस पर वो कहता है कि उसको नींद ही नहीं आती तो वो काम ही करेगा। कहानी में आगे रवि का एक दोस्त इसको बताता है गोटिया शादी करके आया है और उसकी शादी की खुशी में सब मिठाई खा रहे हैं। गोटिया और उसकी बीवी रवि के साथ उसकी गाड़ी में जाते हैं, जहां रवि देखता है कि उसके दोस्त की बीवी अपना मंगलसूत्र उतार देती है, जिस पर रवि उससे पूछता है कि उसने ऐसा क्यों किया। गोटिया इसको बताता है कि इनकी अभी शादी नहीं हुई है लेकिन वो करना चाहते हैं, जिस पर रवि कहता है तुम लोग शादी का नाटक कर सकते हो तो शादी क्यों नहीं कर सकते, इसकी वजह क्या है। जिस पर गोटिया इसको कहता है कि ये कोठे पर जिस्म बेचने वाली लड़की है और ये जिन लोगों के पास रहती है वो इससे इसकी शादी नहीं होने देंगे और ना ही इसके पास इतने पैसे हैं कि वो इसे वहां से खरीद कर ले आए। रवि इसको कहता है कि वो इस लड़की को लेकर भाग जाए, लेकिन वो कहता है ऐसा मुमकिन नहीं है क्योंकि इसमें इतनी हिम्मत नहीं है और वो लोग क्योंकि बहुत ताकतवर हैं वो इन दोनों को पकड़ लेंगे। रवि इनको कहता है। इसी दौरान चंदा वहां पे आती है और कहती है कि क्या कभी एक जिस्म बेचने वाली लड़की की शादी नहीं हो सकती है, क्या उसका शादी करने का सपना कभी पूरा नहीं हो सकता है। रवि इनको कहता है कि इनका आपस में शादी करने का सपना जरूर जरूर पूरा होगा। कहानी में आगे रवि को गाड़ी चलाते हुए पूजा सड़क पर नजर आती है और वो इससे पूछता है पागल लड़की इस तरह बीच सड़क क्यों खड़ी हो। वो इसको कहती है पागल मैं नहीं, मेरी चिड़िया हो गई है और वो इसको आजाद करना चाहती है लेकिन वो आजाद नहीं होना चाहती है और वो इसको बताती है कि उसका चचा इसको कहीं भेजना चाहता है लेकिन वो इसको वहां नहीं ले जा सकती है। रवि इसको कहता है वो चिड़िया का पिंजरा इसको दे दे और वो इसको दे देती है और कहती है कि वो इस शहर में पहला मर्द है जिससे उसे बात करते हुए डर नहीं लगा। इसी दौरान उसका चचा उसको आवाज देता है और वो चली जाती है। पूजा का चचा उसको महारानी के कोठे पर ले जाता है जहाँ वो अपने चचा से पूछती है कि वो उसे कहाँ लेकर आया है, जिस पर महारानी जो कि किन्नर होता है उसको कहती है कि उसके बाप और चचा ने कुछ साल पहले इसके दादा की बीमारी के इलाज के लिए इससे पैसे उधार लिए थे और बदले में इसको गिरवी रखा था, लेकिन ये लोग इसका कर्ज अदा ना कर सके, इसलिए उसने इसके बदले यानी पूजा के बदले उसके चचा की बेटी को इस कोठे पर उठा लाई और आज ये अपनी बेटी को यहाँ से छुड़ाने आया है, लेकिन इसके पास कर्ज अदा करने के पैसे नहीं है, इसलिए ये तुझे लाया है इस कोठे पर छोड़ने के लिए ताकि बदले में अपनी बेटी को छुड़ा सके। जिस पर पूजा अपने चचा की मिन्नत करती है कि वो ऐसा ना करे, लेकिन महारानी इसको कहती है कि उसने अपनी बेटी को बचाने के लिए ऐसा किया है। जब इंसान की अपनी जान पर पड़ती है तो सारे रिश्ते नाते धरे के धरे रह जाते हैं और तेरी किस्मत ही तुझे यहाँ लाई है और अब कुछ नहीं हो सकता है। और उसको कहती है कि वो उसे टॉप की वैश्या बनाएगी, लेकिन पूजा अपने चचा की मिन्नत करती है, लेकिन वो इसको वहाँ छोड़कर चला जाता है। कहानी में आगे रवि को एक पुलिस इंस्पेक्टर मिलता है। वो इसकी गाड़ी में बैठता है जहाँ दोनों में बातचीत होती है। रवि इसको कहता है कि उसने उसकी तस्वीर अखबार में देखी है और उसके काम की तारीफ करता है, जिस पर इंस्पेक्टर इसको कहता है कि बातचीत से वो एक पढ़ा लिखा इंसान मालूम होता है और रवि को कहता है कि पढ़े लिखे होकर ड्राइवर का काम क्यों कर रहे हो, जिस पर वो कहता है वो किसी को ढूंढ रहा है। इंस्पेक्टर उसको कहता है क्या वो उसकी मदद कर सकता है, जिस पर रवि कहता है वो जिसको ढूंढ रहा है वो कोई धुंधला सा चेहरा है, पता नहीं उसको मिलेगा या नहीं। वो इंस्पेक्टर को उसके घर पर छोड़ता है। इंस्पेक्टर उसको पैसे देने की कोशिश करता है, लेकिन रवि उससे पैसे लेने से इनकार कर देता है, जिस पर वो रवि से कहता है कि उसको कभी जरूरत पड़े तो वो यहाँ आ सकता है, वो उसकी मदद जरूर करेगा। रवि एक होटल में रहता है जहाँ का मालिक इसका दोस्त होता है। होटल का मालिक सलीम रवि को इस तरह दिन रात जागने और काम करने से मना करता है कि इस तरह वो अपनी सेहत को खराब कर लेगा और इसको डिप्रेशन, परेशानी से दूर रहने के लिए मेडिसिन खाने को कहता है, जिस पर रवि कहता है कि उसको अपनी बहन हर वक्त आंखों के सामने नजर आती है और वो सो नहीं पाता है। लेकिन वो इसको कहता है कि उसको मरे आज सात साल हो गए हैं और वो इस हादसे को भूल जाए और कहता है मरने वालों के साथ मरा नहीं जाता है। इसी दौरान रवि का दोस्त पकिया चचा को लेकर आता है, जो कि इनके साथ टैक्सी ड्राइवर होता है। वो इसको बताता है कि कुछ गुंडों ने चचा को मारा और उसकी टैक्सी लेकर भाग गए। रवि चचा से उस जगह के बारे में पूछता है जहां उससे टैक्सी छीनी गई। रवि वहां अपने दोस्त के साथ जाता है और इन लोगों से जिन्होंने टैक्सी छीनी थी वही टैक्सी कम पैसों में खरीदने की कोशिश करता है, जिस पर वो इससे लड़ाई करते हैं। लेकिन वो इनको कहता है कि वो टैक्सी इनसे फ्री में ले जाएगा क्योंकि उन्होंने ये टैक्सी उसके चचा उसके चचा से छीनी है। रवि गुस्से में आकर एक आदमी को मारने की कोशिश करता है, लेकिन उसका दोस्त उसको ऐसा करने से रोकता है। रवि अपनी बहन को याद करता है और उसके साथ होने वाले तमाम वाकयात को याद करता है। रवि का नाना उसकी बहन को मारता है क्योंकि वो किसी लड़के को पसंद करती है और इस वाकये के बाद वो इस लड़के के साथ भाग जाती है। रवि अपने नाना को बताता है कि रूपा अपने कमरे में नहीं है, वो भाग गई है। फिल्म के नेक्स्ट सीन में रवि अपने नाना के पास आता है और उसको बताता है कि रूपा की चिट्ठी आई है, वो बम्बई में है और किसी अस्पताल में है और कहता है कि रूपा का दो साल बाद पता चला है, चलें उसको घर वापस ले आते हैं। वो अस्पताल जाते हैं। रूपा रवि को कहती है कि वो उसे घर ले जाए और अपने नाना से माफी मांगती है और उसको घर ले जाने के लिए कहती है। इसी दौरान एक औरत नर्स से रूपा के बारे में पूछती है। उसकी आवाज सुनकर रूपा डर जाती है और रवि से कहती है कि वो इस औरत के साथ नहीं जाना चाहती है, इसको कहो वो वहाँ से चली जाए। रवि का नाना उठकर इस औरत के पास जाता है और उससे बात करता है। इसी दौरान वो रूपा की तरफ गुस्से से देखता है और रवि का हाथ पकड़कर उसको साथ चलने को कहता है, जिस पर रवि पूछता है कि बात क्या है, पहले बाहर चलो फिर बताता हूँ। इसको बाहर जाकर बताता है कि इस औरत ने सारी बात बताती है। वो जिस लड़के के साथ भागी थी उसने रूपा को इसके कोठे पर बेच दिया था और वो दो साल से इसी के पास थी। रवि अपने नाना को कहता है रूपा उसकी बहन है और वो इसको लिए बगैर नहीं जाएगा, लेकिन इसका नाना उसको कहता है कि वो रूपा को अपने पास अपने साथ वापस नहीं ले जाएगा, वो नापाक हो चुकी है, वो हमारे लिए मर चुकी है। लेकिन रवि नहीं मानता और कहता है कि वो अपनी वो अपनी बहन के बगैर नहीं जाएगा। अगर वो रूपा को अपने लिए मर चुकी है समझ चुके हैं तो वो रवि को भी समझ लें, वो भी इनके लिए मर गया है। इसी दौरान में रूपा के चलाने की आवाज आती है और अस्पताल की बिल्डिंग से गिरने से उसकी मौत वाक़ हो जाती है। और रवि इसके मरने के सात साल बाद भी इस वाक्य को भूल नहीं पाता है और उस औरत का धुंधला चेहरा उसको याद रहता है और उसी को ढूंढने के लिए वो इस शहर में होता है। अपनी बहन को याद करते हुए टेंशन की वजह से उसका नर्वस ब्रेक डाउन होता है और इसी जहनी दबाव में उसका दोस्त सलीम उसको तसल्ली देता है और उसकी कंडीशन ज्यादा खराब होने की वजह से उसको डॉक्टर को दिखाता है, जहां डॉक्टर इसको इलेक्ट्रिक शॉक देने को कहता है, इसलिए वो इजाजत नामे पर दस्तखत करने को कहता है, जिस पर सलीम डॉक्टर को कहता है तुम चाहते हो कि मैं अपने दोस्त के मौत नामे पर दस्तखत करूं। इस पर डॉक्टर कहता है जहनी मरीज के लिए इलेक्ट्रिक शॉक देना जरूरी है, लेकिन सलीम साइन करने से मना कर देता है और कहता है जिसने गम दिया है उसी ने इसकी दवा भी रखी होगी, कोई तो होगा जो इसको ठीक करेगा। कहानी में आगे पूजा को महारानी रोने धोने से मना करती है और उसको कहती है कि तेरी किस्मत में तवाइफ बनना लिखा है तो वो तवाइफ ही बनेगी, और उसको कहती है कि वो इसको टॉप की तवाइफ बनाएगी, इसलिए वो अपनी खूबसूरती को रो धोकर खराब ना करे और वो चाहती है कि उसकी खूबसूरती की वजह से ही वो उसकी ऊंची बोली लगाएगी। गोटिया रवि को कहता है कि वो उसको चंदा के पास छोड़ाए, लेकिन वो जाने से मना करता है। फिर वो उसको वहाँ छोड़ने के लिए तैयार हो जाता है। चंदा भी उसी कोठे पर रहती है जहाँ पूजा रहती है। पूजा महारानी के कोठे से भागकर बाहर आती है। बाहर रवि अपनी टैक्सी में बैठा होता है। वो भागकर उसकी टैक्सी में बैठ जाती है और उसको कहती है कि वो इसको इन लोगों से बचाए, लेकिन वो लोग इसको पकड़ लेते हैं, जिस पर रवि इनको रोकता है और इनको कहता है कि जब लड़की इनके साथ जाना नहीं चाहती है तो उसके साथ जबरदस्ती क्यों कर रहे हो। रवि इनसे लड़ाई करने की कोशिश करता है, लेकिन गोटिया रवि को इन लोगों से लड़ने से रोकता है और इसको लेकर वापस आ जाता है। रवि को पूजा से उसकी पहली मुलाकात याद आती है, जब वो इसे कहती है कि वो पहला मर्द है जिससे उसे डर नहीं लगा है, और दूसरी मुलाकात पर कहे गए अल्फाज कि मुझे इनसे बचाओ इसको याद आते हैं। रवि अपने दोस्त सलीम से पूजा के बारे में बात करता है और वो हैरान होता है कि आज सात साल बाद अपनी मरी हुई बहन की बजाय उसने किसी जिंदा लड़की के बारे में बात की है। रवि इसको कहता है कि वो इस लड़की की मदद करना चाहता है और उसके पास इसकी सात साल की जितनी भी कमाई हुई रकम मौजूद है वो इसको दे दे, जिस पर वो इसको बताता है कि उसकी सात साल की कमाई तीस हजार बनते हैं, तो क्या वो इस लड़की के लिए अपनी तमाम जमा पूंजी दाव पर लगा देगा, जिस पर वो इसको कहता है कि वो इसको बचाने के लिए कुछ भी कर सकता है। रवि गोटिया को पूजा से मोहब्बत के बारे में बताता है और उसको महारानी के कोठे पर जाने के लिए कहता है और उससे ये भी कहता है कि क्या वो लोग उसको पहचान तो नहीं लेंगे, क्योंकि पूजा की वजह से रवि ने इन लोगों से लड़ने की कोशिश की थी। गोटिया कहता है कि वो लोग क्योंकि नशे के आदी होते हैं इसलिए वो नशे की वजह से किसी को पहचान नहीं पाएंगे, नशे की वजह से होश में नहीं होते हैं तो किसी को पहचानेंगे कैसे, इसलिए वो इस बात की फिक्र ना करे। और ये कहते हैं कि वो सारी बात को खुद ही संभाल लेगा और बाकी की बात गोलू संभाल लेगा। कहानी में आगे गोटिया गुल्लू को रवि की सारी बात बता देता है, जिस पर वो कहता है कि महारानी के कोठे से किसी लड़की को भगाना बहुत मुश्किल काम है और कहता है कि इस गली में उसका दलाली का काम है और इनके इस काम की वजह से उसकी रोजी रोटी छिन जाएगी। जिस पर रवि कहता है कि वो दलाली के काम की वजह से अपने गुनाहों में इजाफा कर रहा है और जब इसके पापों का हिसाब होगा तो वो क्या जवाब देगा, इसलिए वो इस लड़की को भगाकर वो एक नेकी कमा सकता है। इस बात की वजह से गुल्लू इनका काम करने के लिए तैयार हो जाता है। गुल्लू इनको लेकर महारानी के कोठे पर जाता है। गुल्लू को देखकर महारानी गोटिया को कहती है उसको कब से कोठे पर आने के लिए दल्लों की जरूरत पड़ने लगी है। गोटिया कहता है कि उसका एक दोस्त बाहर के मुल्क से आया हुआ है, फॉरेन से आया है, इसलिए उसको कोई अच्छी सी लड़की दिखाए। महारानी कहती है क्यों नहीं, जरूर, और सारी लड़कियों को बुलाती है। महारानी के कहने पर लड़कियां आती हैं, पूजा और चंदा भी साथ आती हैं। रवि पूजा की तरफ इशारा करता है, उसको वो लड़की चाहिए, जिस पर गुल्लू महारानी को कहता है कि वाह, ये तो वही लड़की है जिसकी आज बोली लगने वाली थी, इसको भी यही लड़की चाहिए। जिस पर महारानी कहती है कि इसको क्यों बुलाया बाहर, और कहती है ये लड़की बिक चुकी है और इसकी दस हजार बोली लगी है। रवि इसको कहता है कि वो इस, इसके लिए बारह हजार देगा। महारानी कहती है कि वो लड़की बिक चुकी है, इसलिए वो दो हजार में अपना ईमान नहीं बेच सकती है, इसलिए वो अपने लिए कोई और लड़की देख ले। लेकिन रवि पंद्रह हजार कहता है, जिस पर महारानी सुनकर हैरान रह जाती है। गोटिया रवि को मना करता है और गुल्लू कहता है देखा महारानी, बिना दलाल के लड़की की बोली लगाओगी तो घाटे में रहोगी, लड़की की असल बोली तो अब लगी है। इसी दौरान पहला ग्राहक पूजा की बोली बीस हजार लगाता है, फिर रवि महारानी को बत्तीस हजार देता है, पहला ग्राहक पैंतीस हजार देता है। इस पर महारानी कहती है अब तो लड़की इसी के साथ जाएगी जिसने पैसे ज्यादा दिए। अब रवि के पास क्योंकि पैसे नहीं होते हैं, लेकिन अचानक गुस्से में आकर उसको कहता है कि वो कल और पैसे लेकर आएगा और ये लड़की इसी के साथ जाएगी। लेकिन महारानी उसको जवाब देती है कि तू कल आना और यही लड़की तुझको कम दामों में मिलेगी, और अगर इसके पास पैसे हैं तो बात करे वरना जाए। और उसको कहती है कि यहाँ जैसे किसी के लिए रात नहीं रुकती, इसी तरह किसी के लिए ये बाजार नहीं रुकता है। इस पर गोटिया अपने पास मौजूद सोने की चेन और अंगूठी उतारकर महारानी को दे देता है। फिर महारानी पहले गाहक से कहती है कि अगर इससे ज्यादा पैसे उसके पास हैं तो वो यहाँ ठहरे वरना चला जाए। पर पैसों की वजह से ऐसी सिचुएशन होने पर वो ग्राहक महारानी को बातें सुनाता है और उस पर महारानी उसको धक्का दे देती है और वो चला जाता है। और रवि को कहती है कि ये लड़की आज की रात इसकी दुल्हन है, लेकिन रवि इसको कोठे पर रहने के बजाय उसको साथ किसी और जगह ले जाने की इजाजत मांगता है। महारानी इसको जाने की इजाजत दे देती है, पर उसके बदले गोटिया को जमानत के तौर पर कोठे पर रहने को कहती है और उसको कहती है कि अगर रवि लड़की को लेकर भाग गया इसलिए वो कोठे पर कल सुबह तक रहेगा, जिस पर गोटिया भी हैरान रह जाता है। गोटिया के वहाँ रहने पर रवि पूजा को लेकर बाहर आ जाता है और रवि पूजा को बता देता है कि उसको वहाँ बचाने के लिए वो आया था, जिस पर वो कहती है कि वो इसको गलत समझती रही, लेकिन वो तो असल में उसकी हिफाजत कर रहा था। रवि उसको वही चिड़िया का पिंजरा दिखाता है जो उसको पूजा ने दिया था, जिसको देखकर वो खुश होती है और रवि उसको कहता है कि वो उस कोठे पर तब तक आएगा जब तक वो उसको उस कोठे से आजाद ना करवा ले। रवि इसको कहता है वो उसको दोबारा कोठे पर नहीं जाने देता अगर उसका दोस्त गोटिया वहाँ पे मौजूद ना होता, और उसको कहता है कि वो दोबारा वहाँ जरूर आएगा। अगले दिन रवि कोठे पर जाने से पहले अपनी टैक्सी गिरवी रखकर पैसे इकट्ठे करता है, लेकिन उसका दोस्त इसको मना करता है कि कब तक वो इसी तरह पैसे देकर उस लड़की को बचाता रहेगा। रवि कहता है इस लड़की को बचाने के लिए अगर खुद को भी बेचना पड़ा तो वो बेच देगा, लेकिन इस लड़की को जरूर बचाएगा। गुल्लू के साथ रवि कोठे पर जाता है जहाँ महारानी के गुंडे उसके साथ बदतमीजी करते हैं। महारानी रवि को पहचान कर कहती है कि तू फिर आ गया है और उसको कहती है कि वो इस धंधे में तीस साल से है और जिस लड़की को वो सुबह छोड़कर गया था उसकी चाल डाल से ही वो जान गई थी, तो उसके साथ सोया ही नहीं। लेकिन रवि उसे कहता है उसको इस बात से क्या मतलब है, वो उसको बाकी ग्राहकों से ज्यादा पैसे भी तो दे रहा है, फिर इसको क्या मसला है। लेकिन महारानी उसको कहती है कि वो यहाँ कोठा चलाती है और वो समझ गई है कि इस लड़की से इसको मोहब्बत हो गई है और इसलिए वो ऐसा कर रहा है, और उसको कहती है कि तेरे जैसे पागल और मोहब्बत करने वाले लोग इस कोठे के लिए खतरा होते हैं, और उसको कोठे से निकल जाने को कहती है और उसको कहती है कि कोठे पर कोठे पर रहने वाली लड़की से मोहब्बत करने वाले पागल सदियों में एक पैदा होते हैं और तेरे जैसे लोग उसके धंधे के लिए खतरा होते हैं, और उसको कहती है कि तू कोई और कोठा ढूंढ ले और अपने गुंडों से कहकर उसको कोठे से निकलवा देती है। गोटिया महारानी से बात करके रवि को पूजा को साथ ले जाने के लिए इजाजत मांगता है, लेकिन महारानी एक शर्त रखती है कि वो पूजा को इसके साथ जाने देगी, लेकिन वो पूजा की नथ इसके कोठे पर इसके सामने उतारेगा। फिर रवि को जबरदस्ती पूजा के पास भेजती है, लेकिन रवि मौका देखकर महारानी पर खंजर से वार करता है और उसको ढाल बनाकर पूजा और चंदा गुल्लू और गोटिया को लेकर भाग जाता है। भागने के बाद गोटिया और चंदा शादी कर लेते हैं। महारानी के बंदे गुल्लू को पकड़ लेते हैं। महारानी इसको रवि की मदद करने की सजा के तौर पर उसकी टांगे तोड़वा देती है। गोटिया और रवि सलीम के पास जाते हैं। रवि इसको बताता है कि गोटिया ने चंदा से शादी कर ली है। सलीम इनको कहता है कि वो कब तक इन लोगों से बच पाएंगे। वो लोग इनको ढूंढते हुए होटल तक आए थे और किसी दिन वो इसके घर तक भी पहुंच जाएंगे, तब क्या होगा। गोटिया भी कहता है कि वो लोग उसके अड्डे तक भी गए और उसका काम बंद हो गया है। रवि इनसे नाराज होता है और कहता है कि वो क्या करे, वो पूजा को उनके कोठे पर वापस छोड़ा है, वो ऐसा नहीं कर सकता है क्योंकि वो पूजा से मोहब्बत करता है। लेकिन सलीम उससे कहता है कि वो इसे कब कह रहा है कि वो इसको महारानी के कोठे पर छोड़ा है। वो कहता है कि हमें पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवानी चाहिए ताकि वो लोग इनका पीछा छोड़ दें।
सलीम रवि को कहता है, क्या तुम किसी को जानते हो जो हमारी मदद कर सके? रवि कहता है, हाँ मैं जानता हूँ। गोटिया और रवि पुलिस इंस्पेक्टर जिसको रवि ने अपनी गाड़ी से उसके घर छोड़ा था और उसने बदले में रवि से कहा कि उसको कभी भी इसकी जरूरत हो वो उसके घर आ सकता है। दोनों इसके पास जाते हैं। रवि और गोटिया से पुलिस इंस्पेक्टर पूछता है कि क्या इस बारे में उन्होंने किसी और को बताया, जिस पर रवि कहता है कि उसने किसी को नहीं बताया और उसको कहता है कि आप बताएं हम क्या करें। वो इनको लड़कियों के बारे में पूछता है और उनको कहता है कि इनकी गवाही के बगैर वो ये केस फाइल नहीं कर सकता, इसलिए केस फाइल नहीं कर सकता है, इसलिए इनका आना जरूरी है और इनको लाने के लिए कहता है और इनको कहता है कि इस तरह जल्दी इनका केस फाइल हो जाएगा और इनको पुलिस प्रोटेक्शन मिल जाएगी। रवि इन सबको लेकर पुलिस इंस्पेक्टर की बताई जगह पर पहुंचता है। इनके वहां पहुंचने पर इंस्पेक्टर महारानी को आवाज देता है। महारानी और उसके आदमियों की फायरिंग से गोटिया और चंदा को गोली लग जाती है। महारानी इन सबको मारना चाहती है। गोटिया रवि को इनको छोड़कर भागने को कहता है। इनके जाने के बाद महारानी चंदा और गोटिया को और गोलियां मारती है, जिस जिसकी वजह से दोनों मर जाते हैं। रवि को जब पता चलता है पुलिस इंस्पेक्टर ने इनको धोखा दिया तो वो उसको कॉल करके कहता है, तो रवि पुलिस इंस्पेक्टर को कॉल करके उसको मारने की धमकी देता है। पुलिस इंस्पेक्टर रवि की धमकी से डर जाता है और महारानी के पास जाकर उसको कहता है कि रवि उसकी पुलिस जीप लेकर भाग गया है और वो अपने बड़े ऑफिसर्स को क्या जवाब देगा। इस पर महारानी इसको अपनी शेविंग के उस तरह से मारती है और उसको कहती है, लो मिल गया जवाब, और उसको कहती है अब जा और अपने ऑफिसर्स को कह कि रवि ने उससे पैसे छीने और उसको उस तरह से मारा और उसकी जीप लेकर भाग गया। महारानी इसको कहती है कि अब बम्बई क्या पूरे मुल्क की पुलिस इसके पीछे लग जाएगी। पुलिस इंस्पेक्टर अपने डिपार्टमेंट को इतला देता है और रवि के लिए ऑर्डर देता है कि जिस पुलिस नाके पर उसकी जीप नजर आए उसको फौरी गिरफ्तार कर लिया जाए। रवि जीप का कलर तब्दील कर लेता है ताकि जीप पकड़ी ना जा सके, वो और पूजा बच जाएं। रवि अपने दोस्त सलीम को फोन करके बताता है कि पुलिस इंस्पेक्टर ने इनको धोखा दिया और उसको बताता है कि वो भी महारानी का आदमी है और सलीम को इन लोगों से बचकर रहने की नसीहत करता है और कहता है बम्बई में पूजा की जान को खतरा है, इसलिए वो वहाँ नहीं आ सकता है। कहानी में आगे रवि पूजा को कहता है कि वो उसको किसी महफूज मकाम पर पहुंचाकर वापस बम्बई जाएगा, लेकिन पूजा उसको मना करती है। वो कहता है कि गोटिया इसका दोस्त था इसलिए वो जरूर जाएगा। पूजा इसको कहती है कि इस पहाड़ी इलाके के एक राजा के महल की देखभाल उसका मामा करता है और वो उसके पास जा सकती है। रवि पूजा को वहाँ छोड़ देता है। पूजा उससे पूछती है कि वो अब कब आएगा। रवि कहता है शायद कभी नहीं आऊंगा। इसी दौरान पूजा का मामा उससे पूछता है कि वो कौन था। इसी दौरान रवि की जीप रुकती है। पूजा उसके पास जाती है। रवि गोली के जख्म की वजह से गाड़ी नहीं चला पाता है। पूजा का मामा उसको अस्पताल ले जाने के लिए कहता है, लेकिन वो जाने से इनकार करता है और उसको कहता है ये गोली का जख्म है और अस्पताल वाले पुलिस को बता देंगे और पुलिस वाले इनको पकड़ लेंगे। ये कहते हुए वो बेहोश हो जाता है। पूजा का मामा गांव के वेद को लेकर आता है, लेकिन वो रवि का इलाज करने से इनकार करता है कि वो कोई डॉक्टर नहीं है और इनको कहता है कि अगर इस आदमी को बचाना है तो इसको अस्पताल ले जाना होगा। लेकिन पूजा मना करती है, जिस पर उसका मामा उससे पूछता है कि वो इसको अस्पताल क्यों नहीं ले जा सकते हैं। पूजा उसको बताती है पुलिस वाले इन लोगों से मिले हुए हैं जिनसे वो पूजा को बचाकर लाया है और वो लोग इसको दोबारा कोठे पर छोड़ आएंगे जहाँ से ये इसको लेकर आया है। पूजा वेद हकीम से कहती है कि वो कुछ करें, जिस पर वो उसको बताता है कि उसको क्या करना है। पूजा हकीम के बताए तरीके पर अमल करती है। कहानी में आगे रवि के दोस्त सलीम के घर पुलिस इंस्पेक्टर आता है। उसे रवि के बारे में पूछता है। सलीम कहता है कि उसको इसके बारे में कुछ नहीं पता है। इंस्पेक्टर महारानी को बताता है कि सलीम को रवि के बारे में कुछ नहीं पता है, लेकिन वो उसको कहती है कि वो सलीम पर नजर रखे क्योंकि वो उसका दोस्त है, वो आज या कल मिलने जरूर आएगा। रवि ठीक हो जाता है। पूजा रवि को बताती है वेद जी की वजह से वो ठीक हो गया, पर इस पर वेद कहता है कि वो उसकी नहीं बल्कि पूजा की वजह से ठीक हुआ है। वो इनका शुक्रिया अदा करता है। पुलिस इंस्पेक्टर महारानी के कहने पर इसी पहाड़ी इलाके के पुलिस इंस्पेक्टर को एक लड़के और लड़की को ढूंढने को कहता है, जिस पर रवि और पूजा ठहरे होते हैं, क्योंकि महारानी को पता चलता है कि पूजा इसी पहाड़ी इलाके की रहने वाली है। पुलिस इंस्पेक्टर उसको कहता है कि वो पूरी कोशिश करेगा इन दोनों को ढूंढने की। रवि सलीम से बात करने पोस्ट ऑफिस आता है। सलीम उसको बताता है कि वो यहाँ ना आए क्योंकि वो लोग इसको ढूंढ रहे हैं। इसके बाद रवि कहता है कि उसको कुछ पैसों की जरूरत है। रवि सलीम को अपना एड्रेस बताता है जिसको वो एक कागज पर लिखता है। इसी दौरान पुलिस इंस्पेक्टर आता है। सलीम उसको देखकर डर जाता है और इस कागज को मुंह में डालकर निगल जाता है। पूजा और रवि एक दूसरे को पसंद करते हैं। इस बात का पता जब पूजा के मामा को चलता है तो वो इनको शादी करने के लिए कहता है और वो इसलिए ऐसा कहता है कि यहाँ लोग छोटी सी बात का बतंगड़ बनाते हैं और इनके इस तरह रहने से लोग बातें करेंगे। रवि इससे पूजा के साथ शादी की इजाजत मांगता है। पूजा का मामा अपनी रजामंदी जाहिर करता है। कहानी में आगे सलीम को महारानी के आदमी उठाकर ले जाते हैं और इस पर तशद्दुद करते हैं और इससे रवि का पता पूछते हैं, जिस पर वो इनकार करता है और कहता है कि वो मर जाएगा पर इनको रवि का पता नहीं बताएगा। इस पर महारानी अपने आदमी को इसको मारने को कहती है। वो सलीम को मार देता है। सलीम की लाश उसके घर पहुंचती है। इसी दौरान रवि की कॉल आती है। उसका दोस्त रवि को बताता है कि सलीम को महारानी के आदमियों ने मार दिया है। रवि जब पोस्ट ऑफिस से बाहर आता है तो वो देखता है कि पूजा के मामा उस इलाके के लोग रवि और पूजा के बारे में बुरे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं और उसके मामा को बातें सुनाते हैं और रवि को पूजा का यार कहते हैं। इस बात पर रवि को गुस्सा आ जाता है और वो इनसे लड़ाई करता है। इसी दौरान वहाँ पुलिस इंस्पेक्टर आता है और रवि को देखकर इसको पहचान कर बम्बई पुलिस इंस्पेक्टर को कॉल करके बताता है कि हमें वो लड़का मिल गया है। रवि घर आकर पूजा को सलीम के बारे में बताता है कि बम्बई जाकर इन लोगों को रोकना चाहता हूँ क्योंकि वो नहीं चाहता कि उसकी वजह से किसी और की जान जाए। लेकिन पूजा उसको कहती है कि वो उसके बम्बई जाने से पहले उससे शादी करना चाहती है। दोनों शादी करते हैं। कहानी में आगे महारानी और उसके गुंडे वहां आते हैं। रवि इनको देखकर पूजा को वहां से भागने को कहता है। रवि की इनसे लड़ाई होती है, महारानी इसको मारती है। ये लोग रवि को बांधकर उसके सामने पूजा को अपने साथ ले जाते हैं, लेकिन रवि को पूजा के साथ गुजरा हुआ वक्त याद आता है और उसको अपनी बहन के मरने का मंजर याद आता है। इसी धुंधले चेहरे को जिसको ढूंढने वो बम्बई आता है, वो चेहरा अचानक वाज़ेह हो जाता है। उसको याद आता है अस्पताल में जो धुंधला चेहरा एक औरत का था वो असल में महारानी ही थी, जिसको पूरा नहीं देख पाया था। लेकिन उसके सामने आने पर वो धुंधला चेहरा भी साफ याद आ जाता है। वो खुद को रस्सियों से छुड़ाता है और मुंबई जाता है। सबसे पहले इंस्पेक्टर के घर जाता है, उसको मार देता है और इसके बाद महारानी के कोठे पर जाता है और उसको कहता है कि उसने उसकी बहन को मारा था, इसलिए आज उसको वो मार देगा और उसकी पाप की नगरी को भी आग लगा देगा। महारानी पूजा को एक कमरे में बंद करके पूरे घर पर मिट्टी का तेल छिड़क देती है और कहती है कि वो खुद भी इस आग में जलकर मर जाएगी और साथ उसे और पूजा को भी मार देगी। महारानी घर को आग लगा देती है। पूजा खुद को बचाने के लिए घर की छत पर चली जाती है। रवि महारानी को मारता है और इसी दौरान वो पूजा को छत पर देखकर कहती है कि देख, पूजा भी तेरी बहन की तरह छत से गिरकर मर जाएगी। रवि को गुस्सा आता है और उसको अपनी बहन के मरने का मंजर याद आता है और वो महारानी को जलती आग में धक्का दे देता है और महारानी आग लगने से मर जाती है। पूजा छत पर होती है। रवि इसको आग से बचने के लिए छलांग लगाने को कहता है और वो उसको पकड़ लेता है और वो बच जाती है। रवि को कानून हाथ में लेने की सजा मिलती है और सजा काटने के बाद वो रहा हो जाता है। पूजा और रवि मिल जाते हैं, जो इस फिल्म का आखिरी सीन होता है और फिल्म इख्तिताम पजीर हो जाती है। नेक्स्ट फ्रेंड्स, मैं आपके साथ इस फिल्म में बताएगी माशरती सोच या इस कहानी से क्या सीखा जा सकता है या इसमें क्या लर्निंग है, क्या सबक है इस स्टोरी के अंदर, आपके साथ शेयर करना चाहूंगी। फर्स्ट फैक्ट जो इसमें शेयर किया गया वो ये है कि क्या एक जिस्म बेचने वाली लड़की की कभी शादी हो सकती है? ये सवाल इस फिल्म की कहानी के मुताबिक है, क्योंकि ये फिल्म ऐसी ही लड़कियों के बारे में बनाई गई है जिनको कोठे पर इनके करीबी रिश्तों ने बेचा होता है। रवि की बहन जिसको ऐसे इंसान ने वहां बेचा जिससे वो प्यार करती थी, और पूजा को उसके चचा ने इसलिए बेचा ताकि उसके बदले उसकी अपनी बेटी वहां से रहा हो सके और वहां अपनी बेटी की जगह पूजा को छोड़ दिया। जब इंसान की जान पर पड़ती है, जो कि नेक्स्ट फैक्ट इसमें बयान किया गया है, तो वो सब रिश्ते भूल जाता है और सारे रिश्ते दरे के दरे रह जाते हैं। अपने करीब के रिश्ते बचाने के लिए दूसरे रिश्तों की कुर्बानी जो है वो दे दी जाती है, जो कि पूजा का चचा अपनी बेटी को बचाने के लिए अपनी भतीजी अपनी बेटी के बदले उसको कोठे पर छोड़ देता है, जो कि इस फैक्ट की एक मिसाल है। नेक्स्ट जो फैक्ट इसमें बयान किया गया है वो ये है कि मरने वालों के साथ मरा नहीं जाता, जो कि रवि को उसका दोस्त सलीम कहता है। ऐसा वो इसलिए कहता है क्योंकि वो हर वक्त अपनी अपनी मरी बहन को याद करता रहता है। नेक्स्ट फैक्ट जो इसमें बयान किया गया वो ये है कि जिसने दर्द दिया है वही इसकी दुआ भी देगा। नेक्स्ट फैक्ट जो इसमें बयान किया गया वो ये है कि रब की तरफ जब इंसान पर कोई मुसीबत आती है तो वो इसको बर्दाश्त करने की हिम्मत भी देता है। नेक्स्ट फैक्ट, रोने धोने से तकदीर जो वो नहीं बदलती है। नेक्स्ट फैक्ट जिसमें बयान किया गया वो ये है कि लोग राई का पहाड़ बना देते हैं, यानी छोटी सी बात को बढ़ा चढ़ाकर बताते हैं।
नेक्स्ट फैक्ट जिसमें बताया गया है कि मोहब्बत एक आग की तरह है, जब लगती है तो बढ़ती चली जाती है, कम नहीं होती है। नेक्स्ट फैक्ट जिसमें बताया गया वो ये है कि जिस्म का धंधा करने वाले लोगों के हाथ बहुत लंबे होते हैं, यानी इनके ताल्लुकात जो है वो बहुत ज्यादा होते हैं। खुद को बचाने के लिए ये लोग इन ताल्लुकात को इस्तेमाल करके बच जाते हैं। नेक्स्ट फैक्ट जिसमें बयान किया गया है वो ये है कि कुत्ते जैसा जानवर जब भौंकता है तो ऐसा वो उस वक्त करते हैं जब वो किसी अजनबी इंसान को देखते हैं। नेक्स्ट फैक्ट जिसमें बताया गया है कि जब किसी इंसान को इसकी पुरानी बात या चीज याद करवाई जाए और उसको उकसाया जाए तो जिस इंसान को उकसाया जाता है तो वो इंसान इस बात की वजह से गुस्से और तैश में आता है और गुस्से में कुछ भी कर जाता है। नेक्स्ट फैक्ट जिसमें बयान किया गया है कि लोग लड़के और लड़की को साथ देकर इनके आपस में अच्छे या खराब ताल्लुक का अंदाजा जो है वो खुद ही लगा लेते हैं, लड़की के घर वालों को बातें सुनाते हैं, ताने देते हैं। नेक्स्ट फैक्ट जिसमें बयान किया गया है इंसान पुराने होने वाले बुरे वाकयात को याद करके हमेशा मजीद जहनी दबाव, टेंशन, डिप्रेशन का जो है वो शिकार होते हैं और जहनी मरीज जो है वो बन जाते हैं। नेक्स्ट फैक्ट जिसमें बयान किया गया है कि इंसान को मकरूज होने की सूरत में कर्ज देने वाले की हर जायज और नाजायज बात जो है वो मानना पड़ती है। कर्ज वसूल करने वाले अपना कर्ज वापस लेने के लिए मकरूज की कीमती से कीमती चीज भी ले लेते हैं। नेक्स्ट फैक्ट जिसमें बयान किया गया है वो ये है कि कुछ दोस्तों की यारी में इंसान जो है वो मारा जाता है, दोस्ती के लिए जान भी जो है वो चली जाती है। लेकिन इसके अलावा इस कहानी का एक उलट भी है, एक ऑपोजिट फैक्ट हमें हमारी सोसाइटी में अक्सर देखने को मिलता है, सुनने को मिलता है, या आपको ऐसी स्टोरीज और वाकयात सुनने को मिलते हैं जो कि हकीकत है, रियलिटी है, बिटर रियलिटी है। कुछ यार जो होते हैं वो यार मार होते हैं, जिनके लिए ये भी कहा जाता है कि ऐसे दोस्तों की दोस्ती से इंसान जो है वो अकेला ही अच्छा है। और ये ऐसे अफराद हैं जो कि पीठ पीछे जो है वो छुरा घोंपते हैं, यानी आपके मुंह पर ऐसे जाहिर करते हैं जैसे वो आपके अच्छे और सच्चे दोस्त हैं, लेकिन हकीकत में वो दुश्मन होते हैं, जिनको आस्तीन में छुपा हुआ सांप भी कहते हैं। होप फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर मेरे बताए गए फैक्ट को माशरे में पाई जाने वाली जो सोच है इसके हवाले से आप क्या सोचते हैं या समझते हैं, और अगर आपको बताए गए फैक्ट अगर आपको रिलेटेबल लगते हैं या आपको कहीं सुनने का या देखने का इत्तेफाक हुआ हो तो, तो प्लीज अपने एक्सपीरियंस को लाजमी शेयर कीजिएगा। अगर आप अग्री या डिसअग्री भी करते हैं इसके हवाले से तो प्लीज तभी कमेंट में जरूर लिखिएगा। प्लीज मेरी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। अगर कोई बात सीखने को मिली है, कोई बात इनको अच्छी लगी है तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया।